नमस्कार, स्वागत है आपका jilit official में। दोस्तों आज के भी इस एपिसोड में हम बात करने वाले हैं कुछ पांच जरूरी बड़े खबरों के बारे में। अगर उन खबरों की हेडलाइंस की बात करें तो खबर कुछ इस तरह के हो गए। aarogya setu app की वजह से लोगों के बैंक अकाउंट खाली किए जा रहे हैं। ठहरिए, aarogya setu app को हटाने से पहले वीडियो को जरूर देख लें। आखिर कैसे शराबियों को कहा गया देश के अर्थव्यवस्था का चौथा स्तंभ। स्कूल के कुछ छात्र Instagram पर एक ग्रुप में एक लड़की के साथ गैंगरेप करने की प्लानिंग कर रहे थे, स्क्रीनशॉट हो गया वायरल। बहुत जल्द सरकार आपको कॉल करके कोरोना से जुड़ी जानकारियां आपसे लेने वाली है। लॉकडाउन की वजह से लोन की ईएमआई 3 के बजाय 6 महीने तक आप नहीं दोगे तो चलेगा। दोस्तों आज के इस एपिसोड में आगे बढ़ने से पहले आपके एक निजी सवाल का जवाब मैं यहाँ पे देने वाला हूँ। कल के एपिसोड में कई लोगों ने मुझसे ये कहा कि क्या आप लॉकडाउन को नहीं मानते हो, क्या आपने लॉकडाउन को तोड़ते हुए घर से बाहर गए? मैंने पूछा क्यों भाई, ऐसा क्या मैंने कर दिया? तो कहते हैं कि आपने क्लीन सेव कैसे किया, आपने दाढ़ी क्यों बनाई, आप सेव कैसे किए, आप कहाँ गए थे? तो भाई बताना चाहूँगा, मैं जानता हूँ कि लॉकडाउन चल रही है, लेकिन लॉकडाउन मेरे चेहरे पर नहीं है। और दूसरी बड़ी बात, इन दिनों हमें अपने हाथों पर भरोसा नहीं है, तो भला मैं किसी और के हाथों पर कैसे भरोसा कर सकता हूँ? मैंने इन्हीं दो हाथों का डरते हुए सहारा लिया है अपने चेहरे को ऐसा करने के लिए। और रही बात जिन लोगों ने कहा है मुझसे कि मैं खूबसूरत नहीं लग रहा हूँ, तो भाई अपने ही घर की खेती है, 2 दिन में उग जाएगी ना, फिर लगूंगा ना खूबसूरत। दोस्तों सरकार की तरफ से आपकी फ़ोन में एक फ़ोन कॉल आएगी जिसमें कि आपको कुछ जानकारी पूछे जाएंगे और ये कोई व्यक्ति आपको कॉल नहीं करेगा, ये आईवीआर कॉल होगा, यानी कि कंप्यूटर वाला वॉइस, जैसे कि हम कस्टमर केयर को कॉल करते हैं तो कैसे हमें सुनाया जाता है, वो ऐसा कुछ होने वाला है। आपको पूछे जाएंगे आपके अंदर कुछ, आ, मतलब सेहत आपका सही है या नहीं, कुछ आप कहीं बाहर से आए, जैसे कि aarogya setu app में होता है ना, ये सारी जानकारी आपको पूछी जाएगी। अगर आपको इसमें से कुछ परेशानियां हैं आपके अंदर तो जो लोकल अथॉरिटी है उनको ये जानकारी भेज दी जाएगी, फिर वो लोग आके आपकी ट्रीटमेंट का ट्रीटमेंट यहाँ पे करेंगे। तो दोस्तों मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि भाई जहाँ पे ये हाल है, डॉक्टर्स और पुलिसकर्मियों पर पत्थर बरसा रहे हैं, क्या वहाँ आईवीआर की मर्जी चलेगी, आईवीआर को लोग मानेंगे? खैर हालांकि हर कोई एक जैसा नहीं है यहाँ पे, तो मुझे लगता है लोग मानेंगे और मानना भी चाहिए, क्योंकि यहाँ से जाहिर होता है आप खुद को लेकर कितनी सावधान हो, देश को लेकर कितनी सतर्क हो, अपनी सेहत को लेकर कितनी सावधानियों का पालन आप कर रहे हो। दोस्तों आरबीआई सोच रही है लॉकडाउन में जहां ईएमआई को लेकर के 3 महीने की राहत देने की बात की गई थी, हालांकि बैंकों ने दिया भी था, अब इससे 6 महीने करने की, मतलब 6 3 9 नहीं 3 3 6, यानी कि 31 मई तक थी, अब 31 अगस्त तक यहाँ पे छूट मिल सकती है। हालांकि इस पर कोई फैसला अभी आया नहीं है, बहुत ही जल्दी आने वाला है। लेकिन मैं आपकी जानकारी के लिए यहाँ पे बता दूं दोस्तों, अगर ऐसा होता भी है, अगर आप एलिजिबल हो, यानी कि आपकी कमाई वगैरह जैसा चल रहा था वैसा चल रहा है, आपके पास अपनी ईएमआई का भुगतान करने के लिए पर्याप्त पैसे या रुपए हैं, तो आप अपनी ईएमआई को पे कर दे तो ही बेहतर होगा। इसमें क्या होता है देखिए, इंटरेस्ट की रकम जो है वो बढ़ जाती है। और माफ़ी का क्या मतलब है, आपकी ईएमआई अगर 12 महीने की थी, यहाँ पे 3 महीने की वजह से वो अब हो चुकी है 15 महीने, यानी कि 3 महीने और आपको अपनी ईएमआई को झेलना पड़ेगा। अगर आपके पास पैसों की कमी है, आप नहीं दे सकते हो, तो फिर कोई रास्ता नहीं है। यहाँ आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, अगर दे सकते हो तो ज़रूर दे देना ईएमआई। दोस्तों आरोग्य सेतु का झांसा देकर लोगों के बैंक अकाउंट खाली हो रहे हैं। जी हाँ, ये सच है। होम मिनिस्ट्री की ओर से लॉन्च किए गए ट्विटर हैंडल से भी इसकी जानकारी दी गई है कि आप aarogya setu app को डाउनलोड करने के लिए किसी भी अननोन लिंक पर न जाए। सोशल मीडिया पर कई सारे ऐसे लिंक्स घूम रहे हैं जिनमें कहा जा रहा है कि आरोग्य सेतु का अपडेटेड वर्जन है, बहुत अच्छा एप्लीकेशन है वगैरह वगैरह। उसके बारे में बड़ाई करके वो लिंक आपकी, आपके पास आ सकती है। उस लिंक को जब आप डाउनलोड करोगे तो यहाँ आपके फ़ोन की जानकारी जो है उस बंदे के पास चले जाएगा जिसने इस लिंक को जनरेट किया है। इस तरह से क्या होगा, आपकी बैंक को खतरा है, आपके मोबाइल में आने वाले ओटीपीज को खतरा है, आपके मोबाइल में सेव किए गए पासवर्ड्स को खतरा है। इसलिए आप इस तरह के किसी भी लिंक के जरिए से डाउनलोड ना करें, बल्कि आप अगर एंड्रॉयड फ़ोन इस्तेमाल करते हैं तो एंड्रॉयड फ़ोन में प्ले स्टोर और एप्पल फ़ोन अगर आपके पास है तो एप्पल स्टोर में जा करके aarogya setu app को डाउनलोड करें। अगर आपको इस तरह की कोई लिंक मिलती है तो आप ट्विटर पर इसकी खबर कर सकते हो साइबर दोस्त को, साथ ही आप cyber crime dot G O V dot in पर भी इसकी जानकारी दे सकते हो। दोस्तों लॉकडाउन तो 17 मई तक है, लेकिन कई सारे शहरों में शराब की दुकानों को खोल दिया गया है। जहां लोग लॉकडाउन का पालन कर रहे थे अपने घर में बैठकर, जैसे ही शराब की दुकान खुलती है भाई सब टूट पड़ते हैं और social distance का धजिया उड़ गया। तो पुलिस ने मजबूरन कई सारे दुकानों को बंद किया। तो यहाँ पे दोस्तों कई सारे कमेंट्स आए इन शराब पीने वाले लोगों को लेकर के। हालांकि मैं आपको बता दूं, शराब पीना सेहत के लिए हानिकारक होता है। आईपीएस पंकज जैन ने अपने ट्वीट में लिखा है कि तकरीबन सभी राज्यों ने शराब की दुकानों को खोलने की अनुमति दे दी है क्योंकि आर्थिक हालात बहुत खराब हो गए हैं। मतलब हम जिनको बेवड़े समझते थे वो तो देश की अर्थव्यवस्था के चौथे स्तंभ निकले। वाह भाई क्या बात है। और मेरा स्पेशल रिक्वेस्ट है उन सबसे कि पीना है तो घर ले जाकर पिए या फिर पीने के बाद जरा सोच समझ के संभल के घर तक पहुंच जाएं, गाड़ी कहीं चाइना की तरफ न घुमा दे बदला लेने के लिए कोरोना का। दोस्तों अब आपको एक बेहद संवेदनशील जानकारी देना चाहूंगा। यह है Instagram के बारे में, Instagram के एक ग्रुप के बारे में जिसका नाम है boys locker room. School के कुछ स्टूडेंट्स का ये ग्रुप है जहां इन लोगों ने चैट किया था और वो स्क्रीनशॉट जो है वायरल हो गया। दरअसल इन लोगों ने बात किया था यहाँ पे एक लड़की को कहीं बुलाकर एक साथ कुछ लड़के मिलकर एक गैंगरेप की वारदात को अंजाम देने के लिए इन लोगों ने प्लानिंग की थी और ये बीच में ही वायरल हो जाता है। हालांकि उसके बाद इस ग्रुप को बंद कर दिया गया है। दिल्ली पुलिस के IT cell ने इन लोगों के खिलाफ केस दर्ज कर दिया है IT act 66 और 67 ए के तहत। दिल्ली पुलिस ने Instagram को भी एक लेटर लिखा है जिसमें कि इस ग्रुप के बारे में पूरी जानकारी मांगी गई है। और दोस्तों ये कोई नई बात नहीं है जहां स्कूल के कुछ स्टूडेंट्स ने इस तरह की वारदात को अंजाम देने के बारे में सोचा है। हालांकि ये इससे पहले भी कई सारे ऐसे केसेस हमें देखने को मिले हैं, सुनने को मिले हैं। लेकिन मेरी यहाँ पे गुजारिश है उन तमाम माँ बाप से कि भाई आप ज़रा अपने बच्चे पर नज़र रखें कि वो किस कदर कहाँ जा रहा है। सिर्फ बच्चे को छूट दे देना, फ्रीडम दे देना बड़ी नहीं होती है। बच्चे की हर ख्वाहिश पूरी करने से पहले आप ज़रा सोचें कि आपका बच्चा सही रास्ते में है तो। दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही। इन पांचों अपडेट को लेकर आपकी क्या है राय, प्लीज़ मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, जानकारी को दूसरों तक पहुंचाने के लिए वीडियो को शेयर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें। चलता हूं, फिर मिलूंगा एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।